प्रेगनेंसी किट में अगर दो लाइंस दिखाई देते हैं तो आपको पता चल गया कि आप प्रेगनेंट हो बट किट से चेक करने से पहले भी कुछ-कुछ सिंटम से अगर वो लक्षन आप में दिखाई देता है तो आप बोल सकते हो कि आप प्रेगनेंट हो तो आज हम बात करेंगे early pregnancy symptoms के बारे में शुरुवाती ऐसे क्या-क्या लक्षन दिखाए देंगे जिसमें आप confirm कर सकते हो या pregnant हो तो आए स्टार्ट करते हैं तो जो सबसे most important point है वो है breast tenderness आपका जो breast है वो sensitive हो जाएगा आपका breast में heaviness दिखाई देगा आप अगर निपल कर टच करते हो तो आपको दर्द फिल होगा ऐसा क्यों होता है यह pregnancy hormone progesterone के वज़ा से होता है उसके बाद आता है आपका जो vaginal discharge vaginal discharge का amount बढ़ जाएगा क्यों बढ़ जाता है विकास हमारा जो progesterone hormone के प्रभाब से हमारा जो cervical glands होते हैं उनके size बढ़ जाते हैं और उनके size बढ़ने के वज़ा से सिक्रेशन भी बढ़ जाता है तो vaginal secretion जो है वो बढ़ जाएगा next point यह है कि आपको जब हमारा व्रोन जब बच्चे दाने में चिपकता है यानि कि implant होता है तो आपको spotting दिखाई दे सकता है तो spotting अगर दिखाई दे तो कोई-कोई पेशन बोलते कि period स्टार्ट हो गया but period का flow और spotting में difference है वो जो है आपको हलके सी bleeding दिखाई देगी तो ऐसे अगर होता है उसके बाद bleeding और नहीं होता तो फिर आप सोचो कि spotting यानि की implantation bleeding है और आपका pregnancy हो सकता है जो next हम बात करेंगे वो है आपका acidity gas हमारे फूल पाइप होता है और हमारे जो stomach होता है यह फूल पाइप और stomach के बीच एक valve है जो की pregnancy के दोरान वो lose हो जाता है relax हो जाता है जिसके कारण हमारे stomach में जो acid होता है वो regurgited होके उपर चला जाता है इसके कारण pregnancy के time आपको acidity हो सकता है तो acidity अगर जादा हो रहा है तो यह आर्ली pregnancy ka fem हो सकता है constipation भी आपनि प्रिग्नेंसी का लड़टशन है आपका जो bowel movement है वो ठीक हो रहा है बट अगर नापका pregnancy हो गया है तो आपको लगेगा कि constipation होना start हो गया है यह क्युं हो रहा है because of progesterone हर्मोन आपका जो digestive system है वो slow हो जाता है इसके कारण आपको constipation होता है अब बात करेंगे tiredness patting ये प्रेगनेंसी में क्यों होता है बहुत सारे लेडीज आपने देखा होगा प्रेगनेंसी हो गया और वो लोग बिल्कुल भी लेथार्जिक हो जाते हैं बिल्कुल भी sleepy feel करते हैं बेड पे लेटे रहते हैं एनर्जी नहीं है एक्टिव नहीं रहते हैं तो ये भी टोजेस्टरन हर्मोन के वज़ा से होता है इसके साथ-साथ आपको mood swings भी हो सकते हैं emotional changes भी दिखाई देता है कभी-कभी आप irritable हो जाते हो husband के साथ जगडा शुरू हो गया आप husband के साथ अच्छे से बात नहीं करते हो तो ये सारे situation में मैं सारे husbands को ये request करूँगी कि जो भी महिलाए हैं जो recently pregnant होए हैं तो उनका ये सारे चीज़ों में आप उनको support कीजिए बिकर्स ये जो है pregnancy का एक पार्ट है initial stage में जब हमारा pregnancy hormone, progesterone का sudden rise होता है तो फिर ये सारे changes काफी natural है pregnant release में आना इसके बाद हम भीसकस करेंगे mild pain रहना lower abdomen में आपके निचले भाग पेट में हलका सा cramping pain रहेगा बिकर्स आपका जो progesterone hormone के बज़े से आपका blood supply बढ़ रहा है uterus में आपका जो uterus है वो ग्रो कर रहा है इसके कारण आपको थोड़ा सा mild cramping pain जैसे feel हो सकता है अच्छा तो अभी urine related क्या changes होगा बिकर्स हमारे uterus के पास हमारा bladder रहता है और हमारा जब pregnancy होता है तो uterus के size बढ़ता जाता है वो एक तो bladder के उपर pressure डालता है इसके साथ-साथ और भी एक reason है क्योंकि हमारा blood volume बढ़ जाता है और इसके साथ-साथ kidney को जो extra fluid है वो excret करना होता है इसलिए हमारे pregnant ladies को बार-बार urine पास करने का मन करता है बट अगर यूरिन जो आप बार-बार पास करते हो इसके साथ-साथ आपके यूरिन से कुछ बद्भू आ रहा हो या फिर आपको जलन हो या फिर आपको pain abdomen हो तो ऐसे situation में यह हो सकता है कि आपको urinary tract infection हो ऐसे situation में आप अपने डॉक्टर के पास जरूर जल्दी से बिजिट करें तो यह सारे early pregnancy symptoms है और यह सारे symptoms आपको mostly pregnancy kit में positive आने से पहले भी पता चल जाता है अशा करती हूँ कि यह वीडियो आपके लिए informative रहा हो यह अपने friends और family के साथ यह वीडियो को आप जरूर शेर कीजिए और अगर आप new हो इस channel में ऐसे informative वीडियो के लिए इस channel को subscribe कीजिए Thank you